कि अब हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। अच्छा, क्वेश्चन नंबर थ्री में हम देखें तो पावर्स जो हैं वो हमारी दोनों फ्रैक्शन में, ठीक है, ये टाइप वही है लेकिन मेथड थोड़ा सा चेंज होगा आप आपके पास। अब यहाँ पर ये जो वन अपॉन फोर है ये लेस देन होगा वन ओवर टू से, ठीक है, one upon four is less than one over two, और हमने हमेशा क्या करनी होती है, छोटी पावर लेट करनी होती है। लेकिन उससे पहले हम देखें कि ये टर्म्स राइट और लेफ्ट पे लिखी हुई हैं, हमें सारी टर्म चाहिए लेफ्ट साइड पर। हम पहले मूव करते हैं, उसके बाद लेट करेंगे और सोल्यूशन करेंगे। ये हमारे पास हो जाएगा फाइव एक्स की power one by two minus seven x की power one by four and plus two equal to zero, ठीक है। लेट क्या करना है, स्मॉलर पावर ख्याल रखना है आपने। फ्रैक्शन के अंदर जितना बड़ा नीचे आपके पास वन के नीचे जितना बड़ा नंबर होगा वो बेसिकली फ्रैक्शन छोटा होगा। तो हम यहाँ पर लेट करते हैं टी के इक्वल लेट कर रहे हैं, अब हम वेरिएबल चेंज कर रहे हैं, टी की वैल्यू हम ले रहे हैं एक्स की पावर वन बाय फोर, ठीक है। ये हमारी इक्वेशन नंबर ए है और ये हमारी हो जाएगी इक्वेशन नंबर वन। उसके बाद हम लेते हैं दोनों साइड पे स्क्वायरिंग, तो ये हो जाएगा आपके पास t square is equal to x की power two into one by four, ये कैंसिल आउट होगा तो टी स्क्वायर की जो वैल्यू है वो हो जाएगी एक्स की पावर वन बाय टू, ठीक है। इसे नाम दे देंगे क्वेश्चन नंबर टू का, वैसे तो रिक्वायर्ड नहीं है लेकिन फिर भी हम नाम दे देते हैं। अच्छा, अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में जाके हम ये दोनों वैल्यूज़ को इक्वेशन नंबर ए में रिप्लेस करते हैं और उसके बाद हम इसे बनाते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है। ये हो जाएगी आपके पास five t square minus seven t और plus two equals to zero, ठीक है। अब हमने देखना है मल्टीपल्स। मल्टीपल्स कैसे ढूंढेंगे, फाइव टू ज़ा टेन। अब टेन के मल्टीपल्स आपने इस तरह से ढूंढने हैं कि प्लस माइनस करने पर आपके पास आंसर जो है वो सेवन के इक्वल आना चाहिए। तो फाइव एंड टू को भी अगर प्लस करें तो सेवन ही आता है आंसर। अब हमें साइन लगाते हुए ख्याल रखना है साइन हमने कौन सा लगाना है। ये हो जाएगा five t square minus five t और माइनस ही करेंगे तो प्लस होगा और साइन फिर माइनस का आएगा, तो ये two t and plus two equal to zero. Common लेते हैं, यहाँ से फाइव टी कॉमन निकलेगा और यहाँ रिमेनिंग टर्म आपके पास बचेगी टी एंड माइनस वन, यहाँ से माइनस टू कॉमन लेंगे आप और ये बचेगा आपके पास टी माइनस वन, ठीक है। चूँकि नेगेटिव साइन बाहर आया इसलिए अंदर वाला साइन चेंज हो जाएगा, इक्वल्स टू हो जाएगा ज़ीरो। अब दोबारा कॉमन लेंगे टी माइनस वन, तो ये हो जाएगा five t minus two equal to zero, ठीक है। अगेन वही बात, दो फैक्टर्स का प्रोडक्ट इक्वल्स टू ज़ीरो होगा, that mean the first one is equals to zero और the second one is equals to zero, ठीक है। इनको हम सॉल्व करेंगे यहाँ से, टी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी वन और यहाँ से आपके पास टी की वैल्यू आ जाएगी टू अपॉन फाइव, ठीक है। मैंने डायरेक्टली सॉल्व कर दिया।
अब ये दो वैल्यूज़ हमारे पास आ गई हैं टी की। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे इसको स्टॉप नहीं कर देना, बल्कि क्या करना है, अब ये जो वैल्यूज़ हमने निकाली हैं इनको हमने लेकर जाना है और कहाँ लेकर जाना है, जहाँ पर हमने लेट किया था वहाँ पर, ठीक है। जो लेट किया था अब उसके अंदर हम इसको पुट करेंगे। अच्छा, मेथड अब थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा क्योंकि अब हम पावर जो हमारे पास जो लेट की हुई थी वो फ्रैक्शन में थी, तो हमने लेट किया था t is equals to x power one by four, okay. अच्छा, टी की जगह मैं पुट कर रही हूँ, मैं साइड चेंज कर रही हूँ, ये हो जाएगा एक्स की power one by four equals to t की वैल्यू है वन। अच्छा, और इधर क्या है, सेम यही, तो ये हो जाएगा एक्स की power one by four equals to t की पावर कितनी है, two by two by five, ठीक है जी। अच्छा, अब देखें हमें वन अपॉन फोर पावर ख़त्म करनी है। अब आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, जब आपने रूट ख़त्म करना होता है तो हम दोनों साइड पे स्क्वायरिंग करते हैं, जब हमें स्क्वायरिंग ख़त्म करनी हो तो हम दोनों साइड पे रूट लेते हैं, और रूट की बेसिकली वैल्यू कितनी होती है, one upon four, sorry one upon two होती है। यहाँ पर है वन अपॉन फोर, तो वन अपॉन फोर मीन आपने फोर्थ रूट लेना है, तो हम दोनों साइड पे पावर फोर ले लेते हैं। ये फोर्थ रूट है, हम दोनों साइड पे पावर फोर ले लेते हैं, ठीक है। एक्स की power one by four already है, हम इसके ऊपर ले लेते हैं फोर, और इस साइड पे भी करेंगे वन की पावर फोर। इस फोर से ये फोर कैंसिल हो गया, एक्स की वैल्यू वन ही आ जाएगी क्योंकि इस पर कोई भी वैल्यू हो वो आपके पास सेम रहती है। ओके, नेक्स्ट साइड पर आते हैं। नेक्स्ट साइड पे थोड़ा सा चेंज अब होगा डेफिनेटली, जब हम पावर फोर लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की पावर वन बाय फोर और होल पावर ले रहे हैं फोर, इन दोनों के ऊपर भी पावर फोर हो जाएगी, टू की पावर फोर, और यहाँ पर हो जाएगा फाइव की पावर फोर, ठीक है। यहाँ पर फाइव, ये फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, एक्स की पावर टू की पावर फोर, that mean to को फोर टाइम मल्टीप्लाई करना है आपने, तो ये हो जाएगा सिक्सटी फोर, और फाइव को भी फोर टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अब लास्ट स्टेप क्या है, हमेशा सोल्यूशन सेट, सोल्यूशन सेट होगा हमारे पास one and sixteen upon six twenty five, ठीक है जी। अब चूंकि यहाँ पर पावर जो थी वो फ्रैक्शन में थी हमारे पास, इसलिए हमारे पास चार पांच आंसर नहीं आएंगे, बल्कि यहाँ पर हमारे पास दो आंसर्स आएंगे, ठीक है। इसी टाइप की जितनी भी इक्वेशंस होंगी जिनमें पावर जो है वो फ्रैक्शन के अंदर होगी, उसमें हमारे पास जो आंसर होंगे वो हमेशा दो आते हैं। क्लियर हो गया मेरे ख्याल में सबको। ओके, ना हम जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर भी बिल्कुल थ्री की तरह है, ठीक है, लेकिन मैं आपको स्टार्ट कर देती हूँ, उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे और लास्ट पे आपने इसे खुद करना है कंप्लीट। ओके, आ, तो यहाँ पर हमारे पास ये क्वेश्चन चूँकि स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं लिखा हुआ तो पहले हम सारी टर्म्स एक साइड पे लेकर आते हैं। एक्स की पावर है two by three plus minus हो जाएगा यहाँ पर माइनस फिफ्टीन एक्स की पावर वन बाय थ्री और प्लस फिफ्टी फोर। इसको चेंज नहीं किया, जस्ट रिप्लेस किए प्लेस, इसलिए साइन चेंज नहीं होगा। अब ये हमारे पास बन गई इक्वेशन। अब इसमें हम देखें तो ये टर्म जो है वो हमारे पास छोटी है और ये टर्म हमारे पास बड़ी है, तो हमने क्या करना है, इसको लेट करना है। तो हम लेट कर लेते हैं, let y equals to x की power one by three, question number one हो गई। Taking square on both side, y square is equals to x की पावर टू बाय थ्री हो जाएगी, ये क्वेश्चन नंबर टू हो जाएगी। अगेन हमने यूज़ नहीं करना, लेकिन हम नेम दे देते हैं। अब हमें क्या करना है, इन दोनों वैल्यूज़ को हम रिप्लेस करेंगे क्वेश्चन के अंदर। तो ये हमारे पास हो जाएगा y square minus fifteen y और plus fifty four equals to zero. ठीक है, ये हमारे पास बन गया है इक्वेशन। अब ये देखेंगे इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखी हुई है, ये इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखी हुई है। अब आपने इसको करना है ब्रेक। ठीक है, अब ब्रेक किस तरह से करना है, फिफ्टी फोर के मल्टीपल्स ढूंढने हैं आपने। फिफ्टी फोर के मल्टीपल्स इस तरह से ढूंढने हैं कि प्लस माइनस करने पर हमारे पास आंसर आना चाहिए माइनस फिफ्टीन। तो हम यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं नाइन एंड सिक्स। ठीक है, हमेशा बड़ी टर्म पहले आती है, इस चीज़ का भी आपने ख्याल रखना है। ये हमारे पास हो जाएगा y square plus nine y और माइनस सिक्स वाई और plus fifty four equal to zero. ठीक है, फिफ्टी फोर के बहुत सारे मल्टीपल्स आपको मिलेंगे, लेकिन आपने उसमें से वो सिलेक्ट करने हैं कि जिनको प्लस माइनस करने पे आंसर सेंटर वाली टर्म आनी चाहिए। ठीक है, और साइन रखते हुए आपने ख्याल रखना है, जो फर्स्ट साइन होगा वो एज इट इज़ आता है, उसके बाद जो सेकंड साइन आपने लगाना है वो आपने देखना है उसके साथ कि आपने क्या करना है। यहाँ चूँकि माइनस लगा हुआ है तो ये माइनस करूँगी तो प्लस होगा, इसलिए मैंने दोनों माइनस लगाए हैं। ठीक है, अब हम इसमें से लेते हैं कॉमन, ये हो जाएगा y into y minus nine और यहाँ से कॉमन लेंगे हम सिक्स, तो ये हो जाएगा y minus nine equal to zero. बाहर चूँकि माइनस साइन लगाया, अंदर वाला साइन ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। Again y minus nine into y minus six equal to zero. ठीक है जी, अब मेरे ख्याल में इसको कंटिन्यू आपको करना चाहिए। अब आप इसे कंटिन्यू करेंगी और इसके आंसर्स आपने फाइंड आउट करने हैं और आंसर्स इसके भी दो ही आएंगे। चलें अब हम जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो थ्री एक्स की power minus two plus five equals to eight into x की पावर माइनस वन। इसमें टर्म्स नेगेटिव हैं, लेकिन वही बात है कि जो नंबर यहाँ पर होगा उसको अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ वाली पावर आ जाएगी। ठीक है, तो मेथड उसी तरीके से स्टार्ट, आपने स्टार्ट थोड़ा सा चेंज होगा, बाकी मेथड जो है वो आप उसी तरीके से करेंगे जब स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा तब। सबसे पहले हम ये करते हैं कि इसको हम ले लेते हैं, रीअरेंज कर लेते हैं। ये हो जाएगा थ्री एक्स की power minus two minus eight x की पावर माइनस वन और plus five equal to zero, rearrange हो गया। ठीक है, अब हम लेट कर लेते हैं। लेट हमेशा लेस पावर होती है, हमेशा छोटी पावर आपने लेट करनी है। तो हम y के इक्वल लेट कर लेते हैं x की पावर माइनस वन को और इसे नाम देंगे क्वेश्चन नंबर वन का। फिर हम दोनों साइड पे स्क्वायरिंग कर लेते हैं तो ये हो जाएगा x की पावर माइनस टू और ये क्वेश्चन नंबर टू हो जाएगी। अब हम जा रहे हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में हम रिप्लेस कर रहे हैं। रिप्लेस करने के बाद आपके जो आंसर्स हैं वो आएंगे सॉरी रिप्लेस कर रहे हैं, रिप्लेस करके आएगा आपके पास three y square minus eight y plus five equals to zero. ठीक है जी, अब हमें क्या करना है, हमें करना है दोनों को मल्टीप्लाई, किसको, फाइव एंड थ्री को। ठीक है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव एंड थ्री अगर प्लस करें तो भी आंसर एट आता है, तो इसका मतलब है कि हम डायरेक्टली कर सकते हैं इसको, हमें ज़्यादा सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। वाई स्क्वायर माइनस, हमेशा वैसे बड़ी टर्म पहले लिखते हैं, आप छोटी भी पहले लिख सकते हैं, तो ये हम चलें थ्री पहले लिख रहे हैं, थ्री वाई और minus five y plus five equal to zero. ठीक है, वैसे मोस्टली हम बड़ी टर्म ही पहले लिखते हैं, लेकिन अगर आप छोटी भी लिख लेंगे तो कोई मसला नहीं है, आंसर दोनों तरीकों से एक ही आते हैं हमेशा। अच्छा, ये आपके पास हो जाएगा कॉमन, यहाँ से निकलेगा थ्री और वाई, तो ये आपके पास बचेगा वाई माइनस वन, यहाँ से कॉमन लेंगे आप फाइव, तो ये बचेगा वाई माइनस वन, और सेम वही नेगेटिव साइन है बाहर तो साइन चेंज हो जाएगा, और ये हो जाएगा y minus one equals to zero और y three y minus five equal to zero. मैंने एक स्टेप छोड़ दिया है, आप वो स्टेप करें और उसके बाद वैल्यूज़ निकालें। ठीक है, यहाँ से y की वैल्यू हमारे पास आ गई है वन और यहाँ से आपके पास y की वैल्यू आ गई है माइनस से प्लस हो जाएगा फाइव अपॉन थ्री। ओके, अब मेन काम आता है और वो मेन काम क्या है, क्योंकि हमने जो लेट किया उसकी पावर नेगेटिव है, तो what we have to do, power थी आपने y को लेट किया था x की power minus one equals to one y. ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन। अब हमने क्या करना है, y की वैल्यू रिप्लेस करें दोनों जगह पर, तो ये हो जाएगी हमारे पास x की power minus one equals to one और यहाँ पर हो जाएगा y इक्वल्स टू, ये हो जाएगा x की power minus one equals to five upon three. अच्छा, अब ये आपके पास क्या है, नेगेटिव है, तो अब आपने क्या करना है, आपने इसका फ्रैक्शन ले लेना है, ये हो जाएगा one over x equals to one. ठीक है, नेगेटिव पावर मैंने ख़त्म किया, वो नीचे जाएगी तो पॉजिटिव होगी। अब इधर वन अपॉन एक्स है, मुझे एक्स की वैल्यू चाहिए। ठीक है, या तो दोनों साइड पे आप रेसिप्रोकल ले लें या क्रॉस मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई कर लें। बेस्ट ये है कि आप दोनों साइड पे रेसिप्रोकल ले लें, लेकिन चूंकि यहाँ पर वन है तो कोई इफेक्ट नहीं आएगा, तो एक्स की वैल्यू वन आ जाएगी। ये एक आंसर हो गया। यहाँ पर क्या करना है, सेम वही काम करना है आपने, रेसिप्रोकल लें दोनों साइड पर, तो ये आपके पास बन जाएगा one over x equals to one over five upon three. चाहें तो डायरेक्टली भी कर सकते हैं। फ्रैक्शन के नीचे जब फ्रैक्शन आता है तो दोनों साइड पर क्या होता है, दोनों टर्म्स रेसिप्रोकल हो जाती हैं, तो x is equals to हो जाएगा थ्री अपॉन फाइव। ठीक है, एक मिनट, यहाँ पर हमने रेसिप्रोकल नहीं लेना, हमने डायरेक्टली क्या करना है, इसको फाइव अपॉन थ्री लिखना है। नेक्स्ट स्टेप में हम इसको वन अपॉन एक्स करेंगे और इसको भी करेंगे रिप्लेस, तो फिर ये हमारे पास हो जाएगा एक्स की वैल्यू थ्री अपॉन फाइव। ठीक है, ये दूसरा आंसर आ गया हमारे पास।
सोल्यूशन सेट हमें मिल गया है and that is one and three upon five. ठीक है, आपको मैंने पहले भी बताया था कि वो क्वेश्चंस जिनके अंदर पावर फ्रैक्शन में होती है या नेगेटिव साइन के साथ होगी टू के मल्टीपल्स में, वहाँ पर हमेशा आपको दो आंसर मिलेंगे। अदरवाइज अगर आपकी पावर पॉजिटिव है तो जितनी इक्वेशन की डिग्री होगी उतने ही आपके आंसर्स होंगे। यानी डिग्री फोर है, पॉजिटिव फोर है तो आंसर पॉजिटिव फोर होंगे। यानी पॉजिटिव इंटीजर अगर आपकी पावर होगी तो आंसर उतने ही होंगे, और अगर नेगेटिव या फ्रैक्शन है तो फिर आंसर मोस्टली दो ही आते हैं।